Doctor Babasaheb Ambedkar open university.
नमस्कार, मैं doctor Manish Dubey, assistant professor, school of education, doctor Baba Saheb Ambedkar open university में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम अध्ययन करेंगे B.Ed ODL paper ES-202 measurement, measurement and evaluation block 2 unit 5 grading and Grading system, कैसे ग्रेडिंग करते हैं, एनकोड रिकॉर्ड कैसे बनाते हैं, इसके बारे में हम स्पेशली अध्ययन करेंगे। तो आज जो हम अध्ययन करेंगे उसमें है कि ग्रेडिंग सिस्टम क्या है, इस पे हम आज चर्चा करेंगे ग्रेडिंग सिस्टम के बारे में, और ये अगले लेक्चर में होगा। तो उसके ग्रेडिंग सिस्टम में उसका इंट्रोडक्शन जानेंगे, ग्रेडिंग सिस्टम क्या होता है, what is the grading system, उसको डिफाइन कैसे कर, करते हैं, करेक्टरिस्टिक क्या है ग्रेडिंग सिस्टम का, कितने प्रकार का है ग्रेडिंग सिस्टम, और एडवांटेज क्या है ग्रेडिंग सिस्टम के, ग्रेडिंग लिमिटेशन क्या है उसकी, और कौन-कौन से बिंदुओं को ध्यान में रखना चाहिए जब हम स्केलिंग कर रहे हैं, उसका हम जब ग्रेडिंग सिस्टम से उसका इवोल्यूशन कर रहे हैं, उसका मेजरमेंट कर रहे हैं, उसका मूल्यांकन कर रहे हैं, तो उस, उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, जो हम स्केल बनाए उसका रेटिंग स्केल जो है तो उसका क्या स्ट्रक्चर होगा, तो इस पर हम इस स्पेशली चर्चा करेंगे। After study this unit you will be understand the meaning of rating scale, understand the definition of rating scale, understand the characteristic of rating scale, understand the type of rating scale, limitation of rating scale, इन सब चीज़ों को हम सीखेंगे। तो अगर हम देखें इंट्रोडक्शन, तो अगर हम एग्जांपल लें कि अगर विद्यालय में किसी भी क्लास में किसी भी बच्चों का हम मेजरमेंट करना चाहें, ओवरऑल परफॉर्मेंस देखना चाहें, किस एरिया में है, कैसा है, कैसा परफॉर्मेंस कैसा है उसका, रीडिंग में कैसा है, राइटिंग में कैसा है, पढ़ने में कैसा है, खेलकूद में कैसा है, तो अगर उस बेसिस पे हम उसका परफॉर्मेंस देखेंगे, उसका हम इवोल्यूशन करें कि उसकी ग्रोथ कितना है, आउटपुट कितना दे रहा है, किस एरिया में ज़्यादा इंटरेस्ट है उसको, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसका मूल्यांकन करना पड़ेगा। जब मूल्यांकन करना पड़ेगा तो हम क्या करेंगे, जो ऑब्जर्व, ऑब्जर्व करेंगे स्टूडेंट बिहेवियर को। कैसे, जब किसी भी बच्चे को हम जब मूल्यांकन करें तो उसका ऑब्जर्वेशन बिहेवियर, जो उसका बिहेवियर है वो कैसा है, पहले उसको हम ऑब्जर्व करेंगे। स्कूल सेटिंग में student exhibit behaviour across the different activity, जो उसके अलग-अलग एक्टिविटी हैं, जैसे उसका खेल में कैसा है, पढ़ने में कैसा है, है बातचीत करने में, ग्रुपिंग में कैसा है, कलेक्टिव परफॉर्मेंस कैसा है उसका, तो इस सब चीज़ों पे हम विशेष उसका फोकस करेंगे। तो इससे हम अध्ययन करेंगे कि उसकी जो, आ, उसका जो ऑब्जर्वेशन, उसका बिहेवियर वो कैसा है, इस बेसिस पे हम उसका करेंगे। दूसरा है ऑर्गेनाइज द परफॉर्मेंस, उसका परफॉर्मेंस ऑर्गेनाइज करेंगे। जैसे लाइक सम कोई भी स्टूडेंट है, सिंबॉलिक डेमो, सिंबॉलिक कैसा वो रिप्रेजेंट कर रहा है अपने को, डेमोन्स्ट्रेट कैसे कर रहा है और उसका पढ़ने में कैसा है। उसके बाद हम रिस्पॉन्सिव टू टास्क, उसको अलग अलग हम कार्य देंगे उस बेसिस पे। मान लीजिए जैसे कि आ, जैसे कोई है बच्चे स्टूडेंट है, प्रेजेंट में avoid the responsibility for like the fashion and fashioning performance of chart by the making exercise. तो एक्सक्यूज कह रहा है कि अगर हम कोई भी परफॉर्मेंस दिए, कोई भी टास्क दिए हम स्टूडेंट को, अगर वो स्टूडेंट जो है प्रज, प्रजना है वो क्या करेगी, वो अगर उसकी करना अगर कर ले रही है तो अच्छा उसका है, लेकिन अगर नहीं करना चाहिए, उसको अवॉइड कर रही है, उसको इग्नोर कर रही है, उस चीज़ों को आ, बोले कि बाद में करेंगे, तो हम कहेंगे कि उस एरिया में उस जो उसका रिप्रेजेंटेशन है जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो वो अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा नहीं कर रही है। तो इस तरह से उसका अलग अलग प्रकार से मेजरमेंट होगा उसका। Collaboration based on the strategy, जब हम अलग अलग जैसे उसका पहले बिहेवियर किया, उसके बाद उसका परफॉर्मेंस हमने देखा, रिस्पॉन्सिबिलिटी कैसे वो गेन कर रहा है स्टूडेंट, उसके बाद कोलैबोरेटिव बेस स्ट्रेंथ, उसका जो कोलैबोरेटिव स्ट्रेंथ क्या है उसमें देखेंगे तो कुछ गीता है pair the exam explaining cooperative behaviour, cooperative behaviour कैसा है, दोस्तों के साथ बिहेवियर कैसा है, वर्किंग में कैसा है, <clears throat> together effective according to their strength during the activity like the preparing of garba. कोई भी हम टास्क दे रहे हैं, कोई भी हम नाटक दे रहे हैं, गरबा करा रहे हैं या कोई भी एक्टिविटी कर रहे हैं, कल्चरल एक्टिविटी कर रहे हैं, तो उसमें कैसा उसका परफॉर्मेंस है, क्या उसकी रुचि है कि नहीं इस है। इसलिए हम हर प्रोस्पेक्ट से देखेंगे उसका कि पढ़ने में कैसा है, उसका टास्क कोई भी काम किया जाता है तो उसमें वो कैसे रिस्पॉन्सिबिलिटी अपना निभा रही है, कोलैबोरेटिव वर्क है, है कल्चरल है वर्क है, तो उसमें कैसे वो अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभा रही है, कैसे बिहेव कर रहे है, तो उन चीज़ों को परफॉर्म कैसे करेंगे। तो इस आधार पे हम उसका जो मूल्यांकन करेंगे, उसको ग्रेड देंगे, जो भी हम आधार देंगे कि एक्सीलेंट है, गुड है, है वेरी गुड है या नॉर्मल है उसका या पुअर है उस पर्टिकुलर एरिया में, तो इस आधार पर हम उसका मूल्यांकन करेंगे। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि जो Grading सिस्टम है कि Grading आखिर में है क्या, तो वो हम बच्चों का जो ओवरऑल परफॉर्मेंस नापने के लिए हम एक स्केल बनाएं जिसके द्वारा हम क्या करेंगे, जिसके द्वारा कह रहा है कि रेटिंग स्केल क्या है, जो रेटिंग स्केल बनाया जिस पे हम उसको रेट देंगे कि वो परफॉर्मेंस, उसकी बिहेवियर का एक्टिविटी कैसे है, पर्सनल उसका ओपिनियन कैसा है, कोलैबोरेटिव वर्क में कैसा उसका ओपिनियन है, तो इस आधार पे हम उसको रेटिंग स्केल से उसको नापेंगे। तो जैसे कह रहा है कि rating scale is the tool, जो रेटिंग स्केल है वो टूल है, वो क्या किस चीज़ के लिए, उस स्टूडेंट के परफॉर्मेंस को मेजर करने के लिए। तो rating scale is the tool assessing and the recording the extent and which specific characteristic of behaviour and attitude, जो बच्चों का जो कैरेक्टरिस्टिक है उसका जो बिहेवियर है, उसका एटीट्यूड है, उसको हम मेजर करेंगे। Present in individual often in educational setting educational setting में, उसके क्लासरूम में उसका, उसके करेक्टरिस्टिक उसके क्या क्या हैं, क्या उसका बिहेवियर एटीट्यूड कैसा है किसी भी क्लास में। तो इस आधार पे जब इन चीज़ों को हम मेजर जिस पे करेंगे वो रेटिंग स्केल के माध्यम से हम जो स्केल बनाएंगे रेटिंग स्केल, उसके माध्यम से हम उसका मेजरमेंट करेंगे। तो this type of scale allow the evaluate teacher को, साइकोलॉजिस्ट को वो मदद करता है to means measure a subject performance, behaviour. क्या क्या मेजर होगा उससे? बिहेवियर होगा, एटीट्यूड होगा, सब्जेक्ट परफॉर्मेंस होगा, ये सब चीज़ों को वो नापेगा उस टूल से। जो टीचर है, जो साइकोलॉजिस्ट है, उस स्टूडेंट का, उस स्टूडेंट को के बिहेवियर को, उसके एटीट्यूड को, उसके करेक्टरिस्टिक को नापेगा। तो उस जब नापेगा तो उसको एक परफॉर्मेंस रेटिंग स्केल बनाएगा उसका कि पुअर है, एवरेज है, गुड है, एक्सीलेंट है। तो किस आधार पे वो आ, कर रहा है, किस आधार पे वो या, या पुअर है, एवरेज है, गुड है, एक्सीलेंट है, तो किस आधार पे वो उसको नाप रहा है। तो अगर बच्चे का जो भी जो रेटिंग स्केल दिया है उस पर जो परफॉर्मेंस आएगी, अगर वो आ, हर एरिया में वो आ, पढ़ने में, वो कल्चर एक्टिविटी में, वो खेल कूद में उसके परफॉर्मेंस कम है तो पुअर स्केल में आ जाएगा। उसकी अगर एवरेज हर चीज़ में एवरेज तो एवरेज में आएगा, अगर ज़्यादा बेटर कर रहा है, है तो गुड में आएगा, और सबसे ज़्यादा उसकी परफॉर्मेंस आ रही है तो एक्सीलेंट में आएगा। तो इस तरह से उसका रेटिंग स्केल से हम क्या करेंगे, उसका परफॉर्मेंस स्टूडेंट का हम नापेंगे, जिससे हमें पता चलेगा उसका ग्रोथ क्या है। तो अब हम देखेंगे डिफिनीशन ऑफ रेटिंग स्केल। हमने समझा कि रेटिंग स्केल होता क्या है एक्चुअली। अब उसको हम डिफाइन कैसे करेंगे रेटिंग स्केल पर, इस पर हम अगर फोकस करें तो रेटिंग मेन पहले हम पर्पज़ को जानेंगे कि उसका मेन रेटिंग स्केल का पर्पज़ क्या है। तो कह रहा है कि रेटिंग स्केल का स्पेशली पर्पज़ क्या है, एटीट्यूड नापना, बिहेवियर और कैरेक्टरिस्टिक। सिस्टमेटिकली जो है वो साइंटिफिकली जो है वो एटीट्यूड, बिहेवियर और कैरेक्टरिस्टिक को स्टूडेंट के नापती है। किसी भी व्यक्ति के आ, इन उसके एटीट्यूड को, इन आ, उसके आ, बोल सकते हैं उसके गुण को, उसके एटीट्यूड को, उसके बिहेवियर को, उसके कैरेक्टरिस्टिक को नापता है। उसके बाद स्ट्रक्चर क्या है, तो स्ट्रक्चर का है क्राइटेरिया उसका जो है वो है different different trait of behaviour. जो ट्रेट बिहेवियर का जो है, जैसे हम ज़्यादा एग्रेसिव है या कौन सा कौन सा जो ट्रेड है उसके में वो गुस्सा ज़्यादा करता है या वो वो शर्माता ज़्यादा है या वो अब बात करने में झिझकता है या सब कहीं पब्लिक में नहीं बात करता, तो अलग अलग जो ट्रेड हैं उसके जो, तो उन चीज़ों को वो क्या करेगा, ट्रेड बिहेवियर बिगिनिंग इवेलुएट, उसका मापन करेगा, उसको कॉपरेट, उसके बाद उसको जो स्केल लेवल है, जो स्केल लेवल दिया गया है, जो लेवल परफॉर्मेंस या डिग्री परफॉर्मेंस या degree of the attribute being the measure of represented numerical या डिस्क्रिप्टिवली, जो भी हम नापेंगे, जो भी क्राइटेरिया जो हमने बनाई है कि हमने उसका क्या हमको एटीट्यूड में, उसका ट्रेड में क्या नापना है, उसका बिहेवियर नापना है, उसका एटीट्यूड नापना है, उसका करेक्टर, उसके ट्रेड में उसको नापना है कि उसका परफॉर्मेंस कैसा है, उसका ओवरऑल परफॉर्मेंस कैसा है, ओवरऑल पर्सनालिटी कैसी है उसकी। तो इन सब चीज़ों को नापना हो तो हम स्केल जो इंस्ट्रक्शन देंगे उसका क्राइटेरिया बनाएंगे क्या क्या नापना है, उसके बाद एक स्केल बनाएंगे, जैसे जैसे लिकर स्केल मान लीजिए, जैसे वो जैसे एग्जांपल लिया one to five excellent to poor, तो ऐसे हम उसको ग्रेड देंगे, उस स्केल पे हम नापेंगे कि आ, ऐसे बना लेंगे पॉइंट, तो पुअर है, एवरेज है, है, है एवरेज है, गुड है, वेरी गुड है, एक्सीलेंट है। तो इस हिसाब से फाइव पॉइंट लिकर स्केल पे या फाइव पॉइंट पे हम उसका अलग अलग परफॉर्मेंस हम नापेंगे कि उसका परफॉर्मेंस क्या क्या है। तो वही यहाँ पे बता रहा है। डिफिनीशन अगर डिफाइन करें तो हम कह रहे हैं the rating scale involve the qualitative description of limited except of of the fruits of the person, जो भी पर्सन उसका क्वालिटेटिव करता है। उसके बाद वेंडलम ने कहा कि rating scale the ascertaining the degree in intensity, frequency, variable variable. तो इन चीज़ों को वो क्या करता है कि अलग अलग तरह से नापता है, इसलिए वो रेटिंग स्केल को अलग अलग तरह से डिफाइन करे। अगर इसका हिस्ट्री की बात करें कि रेटिंग स्केल की शुरुआत कब से हुई, तो कह रहे Galton may have the develop the first modern modern rating scale in 1983। <coughs> जो गैल्टन है उन्होंने फर्स्ट जो आ, जो मॉडल है, फर्स्ट मॉडल अब रेटिंग स्केल का 1983 में उन्होंने सॉरी एट्टी नाइनटी एट्टी थ्री में उन्होंने मेजर किया उसको, उन्होंने क्या बने किया। उसके बाद Karl Pearson propose the scale for the assessing the intelligent, intelligent को नापने के लिए उन्होंने कार्ल पियर्सन एक स्केल बनाई जिसका इंट्रोड्यूस इंट्रोड्यूस किया, उसका बिनेट टेस्ट किया गया, उसका इंट्रोड्यूस बिनेट टेस्ट के नाम से। ये सारे स्केल जो बने, जो नापने के लिए बने, व्यक्तित्व नापने के लिए, कैरेक्टरिस्टिक नापने के लिए, उसका बिहेवियर कैसा वो नापने के लिए, वो वर्ल्ड वार वन में, क्योंकि उस समय क्या हुआ, वर्ल्ड वार वन का जो सिचुएशन थी उसमें क्या हुआ कि जब लोग मारे जाने तो अधिक से सैनिकों की ज़रूरत थी, तो उस सैनिकों का जो मेजरमेंट होगा कि वो कैसे काम करेंगे, उनका बिहेवियर क्या है, उनका ब्रेवनेस कितना है, उनके कैरेक्टरिस्टिक कितने हैं, उन सबको नापने के लिए साइकोलॉजिस्ट ने, साइंटिस्ट, उन्होंने क्या किया, स्केल बनाया कि इस पैमाने को जो फुलफिल करेगा वो हम उसको एज ए सैनिक उस एज ए हम भेज सकते हैं। इसलिए वर्ल्ड वार वन में इस चीज़ों का क्या है, आविष्कार हुआ, इन चीज़ों को बनाया गया कि इस आधार पर हम नाप सकते हैं, इस लिकर स्केल बनाएँगे। अलग अलग इंटेलिजेंट जो टूल्स हैं, रेटिंग स्केल हैं, वो बनाएंगे, जिससे हम अलग अलग क्या करें, टेस्ट कर सकें इन। तो इस तरह से इसकी जो हिस्ट्री है, जो टेस्ट की रेटिंग स्केल की हिस्ट्री, वो वर्ल्ड वार वन से शुरू होती है। इस जो आवश्यकता हुई, बोलते हैं ना आवश्यकता आविष्कार की जननी है, उसी क्योंकि अलग अलग सैनिकों को अलग अलग भेजना था, उनकी एक्टिविटी क्या, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, उसके एटीट्यूड क्या है, वो कैसा परफॉर्मेंस करेगा, आ, कैसे सिचुएशन को ढेल जाएगा, तो उस चीज़ों को नापने के लिए साइकोलॉजिस्ट ने क्या किया, टूल बनाया। उसने उस टूल पे उस एग्जामिन किया, इवेलुएट किया, जिससे जो पास में उनको शामिल कर लिया गया सैनिक बना के। तो इस तरह से ये रही उसकी हिस्ट्री। और एटीट्यूड जो उसका मेन पर्पज है उसका कि किसी व्यक्ति का, स्टूडेंट का एटीट्यूड, बिहेवियर और कैरेक्टरिस्टिक नापने का। तो हमने समझा डिफिनेशन ऑफ रेटिंग स्केल। अब अगर हम कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो कहते हैं लिंग्विस्टिक एरर उसमें नहीं नाप, ऑब्जर्वेशन नहीं होता है, लिंग्विस्टिक एरर नहीं होता है। हायरार्की प्रोवाइड द डिस्क्रिप्शन, जो भी स्टूडेंट है उसकी हायरार्की, वो वो एक्सीलेंट, वो वो एक्सीलेंट है, गुड है, एवरेज है, पुअर है, कि किस लेवल का है, वो हायरार्की उसको प्रोवाइड की जाती है, इसके द्वारा होता है। Institution is the clear and simple the characteristic of the person of the measure and the clear clearly identity indicate. जो भी इससे जो इवेल्युएशन होता है जो भी पर्सन का, जो भी स्टूडेंट का, तो उसे हम उसके जो आ, जो उसका हम कैरेक्टरिस्टिक है उसको हम जान सकते हैं कि स्टूडेंट की कैरेक्टरिस्टिक क्या है, कि इसमें उसकी रुचि है, तो उस हिसाब से उसके हम पर्सनल व्यू को जान के उसके जो क्षमता है उसको हम बढ़ा सकते हैं, या जहाँ भी प्रॉब्लम उस समस्या को समाधान कर सकते हैं। Personal information can be easily obtained, जो भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है इसे मिल जा सकता है। Making tool be do done only on the characteristic and the person. उसके बाद हेल्प इन राइटिंग रिपोर्ट, जो किसी भी राइटिंग रिपोर्ट बनाना स्टूडेंट का, जो गार्जियन को देना हो, पेरेंट्स को देना हो, तो उस इस स्केल की मदद से हम क्या कर सकते हैं, उसका राइटिंग रिपोर्ट बना सकते हैं। Helpful the filling out the admission blank for the college, जो एडमिशन लेने में बच्चे की क्या कैपेसिटी है उसके आधार पर हम वो उसको फाइंड कर सकते हैं। Filling out the student needs, student के नीड क्या है, तो ये सारे क्या हैं उसके कैरेक्टरिस्टिक हैं। इसमें अगर देखें तो जो आ, इसमें जो टेबल है बनाकर हम देखें तो इसमें कह रहा है कि पहला जो कह रहा है क्लास पार्टिसिपेशन, अगर कोई भी स्टूडेंट क्लास पार्टिसिपेशन कर रहा है तो उसमें इसने क्या क्या स्केल पर नापा है, फाइव स्केल पर नाप दिया। उसमें क्या कि पुअर फर्स्ट में, फेयर, गुड, वेरी गुड और एक्सीलेंट ऐसे बना है। तो इसमें कह रहा है क्लास पार्टिसिपेशन क्या अगर पुअर है really participation obtain the district, जो भी क्लास है उसमें पार्टिसिपेशन उसका बहुत कम होगा।
क्योंकि वो उसमें इंटरेस्ट नहीं ले रहा है तो उसका पार्टिसिपेशन कम होगा, इसलिए वो इस होगा। दूसरे कह रहा है कि वो ओकेशनली पार्टिसिपेट करेगा वो, पहले में रियली कभी कभी पार्टिसिपेट करेगा वो, दूसरे में ओकेशनली उसमें क्या करेगा कि जब उसका मन किया तो पार्टिसिपेट किया, पार्टिसिपेशन रेगुलरली अगर गुड है तो कम से कम वो क्या करेगा, रेगुलर पार्टिसिपेट करेगा। जो भी party regularly sometime the need promoting, तो कुछ समय उसको क्या क्या प्रमोट भी कर सकता है उसको। वेरी गुड अगर है तो पार्टिसिपेट एक्टिवली, वो एक्टिवली पार्टिसिपेट करेगा, वो जो कोई भी चीज़ हो इन्फॉर्मेशन मिल जाए तो उसको उस चीज़ों में पार्टिसिपेशन वो आके करेगा, तुरंत एक्टिव रहेगा उस चीज़ों को चीज़ों के लिए। यूजली विदाउट प्रोमोटिंग कोई भी बताया ना फिर भी उसको जान के वो उसमें पार्टिसिपेट करेगा। अलाउ एक्सीलेंट है तो always participate actively from the initiate participation, जो भी चीज़ें हों क्या करेगा एक्सीलेंट वाला कि वो ऑलवेज हमेशा किसी न किसी चीज़ में पार्टिसिपेट करेगा, जो भी एक्टिविटी होगी, जो भी क्लास वर्क होगा उसमें पार्टिसिपेट करेगा और वो प्रमोट करेगा, वो मोटिवेट करेगा पार्टिसिपेशन में जिससे। उसके बाद कर रहा है कॉपरेशन में अगर देखें तो जो पहला लेवल है पुअर वाला है उसमें रियली कॉपरेट रियली कॉपरेट करेगा विथ पीयर्स, जो भी उसका ग्रुप है उसमें कॉपरेट नहीं करेगा। समटाइम कॉपरेट नीड इंकरेजमेंट, जो कभी कभी करेगा इंकरेजमेंट चाहे उसको प्रोत्साहित करना पड़ेगा। उसी तरह good generally cooperate and may need occasional remind reminder, जो ओकेशनली करेगा उसको रिमाइंडर देने की, उसको उत्साहित करने की जरूरत है कि नहीं पार्टिसिपेट करो। और जो गुड है वो कॉपरेट कर, वो cooperate well ready पर नीड रिमाइंडर ऑलवेज जो है एक्सीलेंट है वो ऑलवेज कोऑपरेट करेगा उसमें। तो इस तरह से ये ये जो क्राइटेरिया डिसाइड की गई कि कौन कौन से क्राइटेरिया पर हमको नापना है, कॉपरेशन, रिस्पॉन्सिबिलिटी, इंथुसियाज्म, तो इस आधार पे जो पुअर होगा उसकी कैरेक्टरिस्टिक ये होगी कि जो स्टूडेंट इस लेवल में आएगा, इस स्केल पे नापा जाएगा, उसके कैरेक्टरिस्टिक ये आएगी कि ये हमेशा करेगा, रियली कोऑपरेट करेगा। उसके बाद जो फेयर है उसमें उसकी कैरेक्टरिस्टिक ये आएगी, जिस तरह गुड है तो उसमें कहीं ना कहीं वो पार्टिसिपेशन उसका बढ़ेगा। हर लेवल में देखेंगे आप तो इंथुसियाज्म उसके एक्साइटमेंट जो उत्साह उससे ज़्यादा होगा, जनरली वो उत्साहित रहेगा। उसका वेरी गुड है वो। और ये ये तो अगर हम इन तीन की बात करें तो ये क्या होंगे, ये जो लेवल है ये इसमें कहीं ना कहीं आपको स्टूडेंट के अंदर दिखेगा कि उसमें किसी भी एक्टिविटी करने करने के लिए क्या है, उसमें उत्साहित हो, उसमें ऊर्जा है, वो एक्टिविट एक्टिविटी करना चाहता है, वो पार्टिसिपेट करना चाहता है, ग्रुप में हो, इंडिविजुअल हो, खेल हो, पढ़ने में हो, क्लासरूम में हो या ग्राउंड में हो, कहीं भी वो पार्टिसिपेशन आपको दिखेगा। लेकिन इन दोनों में दिखेगा तो इसमें क्या या तो हो सकता है पढ़ने पढ़ने में नहीं अच्छा होगा, उसका मन नहीं रखता होगा, पढ़ने में एक्टिविटी नहीं नहीं करेगा, भागेगा रिस्पॉन्सिबिलिटीज अपने। तो कहीं ना कहीं उसकी ये इसमें क्या है, उसमें कहीं ना कहीं दोनों में खामियां होंगी, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमियां होंगी जो उसको एवोल्यूशन करके उसका हम पता लगा के उसको हम रिमाइंडर, उसको फीडबैक दे के उसको हम दूर कर सकते हैं उसमें। दूसरा करेक्ट टाइप ऑफ रेटिंग स्केल, अगर हम करेक्टरिस्टिक समझें तो उसके बाद कितने प्रकार के रेटिंग स्केल होते हैं जिससे हम अलग अलग पैमाने बनाते हैं उसको नाप सकें। तो उसमें कह रहा है कि मेनली जो रेटिंग स्केल हो वो चार प्रकार के होते हैं, फोर टाइप। तो ये चार प्रकार के जो रेटिंग स्केल है उसमें पहला कहलाएगा नॉमिनल स्केल। नॉमिनल स्केल उसमें जिसमें हम सिर्फ उसको क्या करेंगे, नाम देंगे कि जो भी हम गुड है, वेरी गुड है, इस तरह से नॉमिनल स्केल में हम करेंगे। गर्ल्स है, बॉयज है, है क्रिकेटर है, तो इस तरह ये सब सारी चीज़ें क्या आएंगी, नॉमिनल स्केल में आएंगे। डिस्क्रिप्टिव स्केल आएगा, उसमें हम डिस्क्राइब करेंगे किस लेवल पे है। ग्राफिकल रेटिंग है तो ग्राफिकल रेटिंग के द्वारा हम उसका परफॉर्मेंस चेक करेंगे। ग्रेड बेस्ड रेटिंग स्केल है तो उसमें हम उसको Grading देंगे कि वो आ, आ, किस ग्रेड में है, ए है, बी है, सी पा रहा है, कि तो मार्क के हिसाब से हम उसका ग्रेड डिनाइट करेंगे। तो उसमें हम देखें देखते हैं पहले हमें नॉमिनल स्केल। तो नॉमिनल स्केल में क्या रहा कि विद the member जो जो भी लेवल है, जो भी उसमें रेटिंग का लेवल वो वो पुअर है, फेयर है, गुड है, वेरी गुड, एक्सीलेंट, तो ये इस तरह से उसको क्या करेगा, वो नाम देगा जो भी स्टूडेंट है उसका ये एक्टिवेट है। तो ये आ जाएगा हमारा किसमें, नॉमिनल। नॉमिनल स्केल जो है वो इस पे आ जाएगा। ये उस क्राइटेरिया उसको डिफाइन करेगा, उसको कैरेक्टराइज करेगा स्टूडेंट को, एक्टिविटी को, उसके एटीट्यूड को, उसके कैरेक्टरिस्टिक को इस लेवल में आएगा। उसके बाद उसका यूज कहाँ कहाँ है देखें तो survey, feedback, form, performance appearance, उसके पार्टिसिपेशन, क्वालिफिकेशन, डेटा कलेक्शन, इन सब स्टैटिकल एनालिसिस, इन सब चीज़ों में वो यूज होता है जो नॉमिनल स्केल है। उसके बाद एडवांटेज क्या है, easily to use and interpret, आसानी से हम यूज कर सकते हैं उसको, उसका परफॉर्मेंस provide the clear quantity quantitable data, जो भी डेटा मिलेगा वो क्लियर डेटा मिलता है। तो इस स्केल से हम नॉमिनल स्केल से इस तरह से हम उसका नापेंगे। उसके बाद दूसरा आता है हमारा डिस्क्रिप्टिव स्केल रेटिंग। जो डिस्क्रिप्टिव रेटिंग स्केल जो है ये आता है। तो इसमें हम क्या करेंगे, डिस्क्रिप्टिव क्या करेंगे, use the descriptive term to represent the different level of performance. इसमें क्या करेगा, जो भी डेटा जो प्रोवाइड करे वो डिफरेंट लेवल ऑफ परफॉर्मेंस क्या है उसका करेक्टरिस्टिक का, तो ये वो बताएगा, डिस्क्राइब करेगा कि नहीं जो इस है बच्चा है वो एक्सीलेंट है तो है तो किस आधार पर है, उसको डिफाइन करेगा। उसमें पहले हम क्या था, उसको सिर्फ नाम दिया जा रहा था, लेकिन यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव उसको और आगे बढ़ाएगा, बताएगा, उसको मेजर करेगा। Each level provide detail description of what it being measured, क्या हमने नापा उस हिसाब से उसमें डिस्क्रिप्शन दे।
जैसे एग्जांपल में अगर हम देखें तो हम कह सकते हैं कि एक्सीलेंट है, तो एक्सीलेंट एक्सपेक्टेशन कंसिस्टेंसी, जो भी एक्सीलेंट में क्या है कि उस जो भी वर्क कर रहा है उसमें क्या कंसिस्टेंसी होगी, उसमें लगातार उसमें काम करेगा, वो आगे बढ़ेगा, कहीं ना कहीं वो एक्सीलेंट हो, जो भी उसका मार्क्स आएगा वो कांस्टेंट होगा, कहीं ना कहीं अब बराबर ही होगा। जैसे अगर वो पचास में चालीस नंबर पा रहे हो तो चालीस, उनतालीस, हो सकता है बयालीस, तिरालीस, ऐसे नंबर उसके आएंगे, तो कहीं ना कहीं उसके जो मार्क्स हैं उसमें क्या होगा, कंसिस्टेंसी रहोगी। उसके बाद क्या गुड में क्या होगा, मीट एक्सपेक्टेशन होगा। उसके बाद फेयर ओकेशनल मीट एक्सपेक्टेशन, जो ग्राफ बना तो उसी हिसाब से दे रहा है इसमें कि इस तरह से हम उसको डिफाइन करेंगे। या डिस्क्रिप्टिव में क्या होगा, उसका हम रीजन बताएंगे आखिर क्यों ऐसा हो रहा है, तो वहाँ पे हम उसके रीजन को पॉइंट आउट करेंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि नहीं कौन कौन सा रीजन नोट करेंगे, बताएंगे। उसमें यूज कहाँ कर सकते हैं, यूज एजुकेशनल सेटिंग कर सकते हैं, एम्प्लॉय परफॉर्मेंस में रिव्यू जो अगर लेना हो तो उसमें कर सकते हैं। स्कूल में the detail feedback need improve improvement, जो भी इम्प्रूवमेंट करना है उसमें हम उसका फीडबैक से इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। एडवांटेज क्या है, प्रोवाइड the specific जो कैरेक्टरिस्टिक हो उसको बताता है, फीचर को बताता है, help individual understanding area है, स्ट्रेंथ इम्प्रूवमेंट, जो भी एरिया है उसके उसमें हम इम्प्रूव कर सकते हैं डिस्क्रिप्टिव रेटिंग ऑफ स्केल से। उसके बाद क्या है, ग्राफिकल। ग्राफिकल रेटिंग क्या है, ग्राफिकल रेटिंग क्या है कि present continuous obtain in the form of line या बार, जो भी हम प्रेजेंट करेंगे वो जो हम क्या करेंगे, पहले क्या करेंगे, वो लाइन को भी हम लाइन खींच लेंगे। जैसे एक ग्राफ बनाते हैं, हम ग्राफ बना लिया तो उसमें हम पॉइंट आउट कर देंगे इस बार पे, उसका ग्रोथ हम इस आधार पर नापते हैं कि वो कैसे उसका परफॉर्मेंस होगा। तो इस तरह से हम उसको देखते हैं। तो जैसे उस पर हम लाइन या bar where the evaluation mark point that represent the level of performance या the degree of the characteristic, जो भी लेवल है कैरेक्टरिस्टिक है, जैसे ये आपका शो हो रहा है लाइन ऑफ परफॉर्मेंस, तो इस पर हम पॉइंट दे देंगे one two zero one two three four five या जो भी टेन ट्वेंटी थर्टी जो भी हम क्राइटेरिया डिसाइड करें उस तरह से हम उसको पॉइंट दे देंगे उस आधार पे। या जैसे ये आपका ग्राफिकल अब दे रहा है कि पुअर है, बिलो एवरेज है, एवरेज है, गुड है, तो किस हिसाब से है उस हिसाब से उसका हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होगा। एक ग्राफ के में जो हम उसको कर रहे थे उसका हम एक, एक मैप बनाएंगे, ग्राफ के हिसाब से हम उसका एवरेज देखेंगे कि किस हिसाब से उसका परफॉर्मेंस है, उसका परफॉर्मेंस कहाँ जा रहा है स्टूडेंट का, वो एवरेज है कि लो है कि पुअर है कि एवरेज है कि लो है कि वो एक्सीलेंट है, उसका ग्रोथ जो इंडिविजुअल है उसका ग्रोथ कहाँ हो रहा है, पहले ग्रोथ हुआ फिर बीच में स्टेट गया फिर ग्रोथ हुआ, तो कैसे हो रहा है, किस क्या रीजन है, क्या क्या कैसे हो रहा है, तो उन चीज़ों पे हम फोकस करेंगे। तो इसका यूज क्या है, साइकोलॉजी असेसमेंट में, पेन मेजरमेंट स्केल है, effective the capture suitable difference in the response, जो भी रिस्पॉन्स उसको सूटेबल डिफरेंस करता है। जो एडवांटेज है उसके विजुअल रिप्रेजेंटेशन में, जो भी रिप्रेजेंटेशन उसका विजुअली दिखेगा वो कि नहीं, वो ग्राफ के द्वारा, वो पिक्चर के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है ग्राफिक के द्वारा, इसलिए ग्राफिकल रेटिंग स्केल इसको कहा जा रहा है। उसके बाद अगर हम देखें तो कह रहा है ग्रेड, जो ग्रेड बेस्ड रेटिंग स्केल है, जो चौथा है हमारा ग्रेड बेस्ड रेटिंग स्केल, हम किसी भी स्टूडेंट के जो मार्क्स है उसको ग्रेडिंग के द्वारा हम इस कैसे नाप रहे हैं। तो वहाँ पर डिफिनीशन क्या है कि यूज द लेटर ग्रेड, जैसे जो भी grade A B C D हमने उसको एक सिंबल दे दिया कि उस इस सिंबल पे जैसे 10 से 20 के बीच में अगर मान लीजिए 50 से 60 में है तो उसको हमने हमने डी दे दिया, मार्क जो आ रहा है उसका, तो हमने क्या किया कि डी मार्क दे दिया वहाँ पे। अगर वहाँ पे हमको क्या है 60 से 70 के बीच में है तो वहाँ पे हमने सी दे दिया, 70 से 80 के बीच में है तो हमने बी दे दिया, और अस्सी, अस्सी से अगर 90 के बीच में है तो हमने ए दे दिया। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, उसको एक डिसाइड कर लिया, पैमाना हमने वहाँ पे कर लिया कि जो एक्सीलेंट होगा, जो एवरेज उसका मार्क्स जो है 90 से 80 से 90 हो, ए हो गया, ए प्लस हो जाएगा। तो उस हिसाब से हमने डिसाइड किया कि हमारा जो एक्सीलेंट है वो होगा, एक क्राइटेरिया बना लिया हमने कि हम इसके इसके बीच में अगर मार्क आएगा, 90 से 100 के बीच में अगर मार्क आता है तो एक्सीलेंट बंदा कहलाएगा। दूसरा अगर वो 80 से नवासी के बीच में आता है तो वो गुड कहलाएगा, उसका जो क्राइटेरिया उसको जो ग्रेड दिया जाएगा वो ए होगा या इसका बी होगा। तीसरा का स्टैटिकल, वो अगर 70 से नवासी के बीच में आता है तो सेटिस्फैक्ट्री होगा, वो, वो सी मार्क उसको दिया जा रहा है, उसको जो ग्रेड दिया जा रहा है, जो ग्रेड जिस ग्रेड में उसको नापा जा रहा है वो सी, 70 से नवासी के बीच में जो भी मार्क है, 71 आया, 72 आया, 75 आया, 78 आया, 79 है, वो सी ग्रेड में काउंट होगा। उसके बाद क्या है नीड इम्प्रूवमेंट, अगर 60 से नवा उनहत्तर के बीच में है, 60 से सेवेंटी से 69 के बीच में है, तो उसको क्या कह रहा है कि वहाँ पे, वहाँ पे उसको ज़रूरत है इम्प्रूवमेंट की, वो इम्प्रूवमेंट करना चाहता है उसको, इसलिए डी मार्क दिया गया है कि उसका जो लेवल है, जो उसका रिजल्ट आ रहा है वो, वो वहाँ पे ज़रूरत हो, फीडबैक की ज़रूरत है, वहाँ पे उसके इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। और 60 से अगर नीचे आ रहा है तो उसको एफ दे रहा है, उसको अनसेटिस्फैक्टरी कर रहा है बिलो द 60। तो इस तरह से हम उसको क्या करें, ग्रेडिंग करते हैं। जो भी मार्क्स है उसका हम इस तरह से हम क्या करते हैं, ग्रेडिंग सिस्टम उसको हम ग्रेड करते हैं, तो जिससे हम बच्चों को नाप सकें, उसका उनका मूल्यांकन कर सकें, उनको कैटेगरी जो ग्रेड के अनुसार हम उनको डिफाइन कर सकें कि इस ग्रेड में कितने कितने लोग हैं, जिससे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, क्योंकि हमें वहाँ पे सिर्फ सत्तर से पचहत्तर, अब उसमें कौन ज़्यादा है कौन कम है, जो बच्चों में आता है कि नहीं हम हमसे ज़्यादा है पाए, लेकिन अगर मान लीजिए नब्बे से सौ के बीच में, तो उसको ये रहेगा कि नब्बे से सौ के बीच में कुछ भी कोई भी पॉइंट हो सकता है, हमारा जो नंबर है वो किसी भी पॉइंट पर हो सकता है, नाइन्टी वन हो सकता है, नाइन्टी हो सकता है, नाइन्टी टू हो सकता है, नाइन्टी फाइव नाइन्टी नाइन हो सकता है या हंड्रेड हो सकता है, तो उसके बीच में वो आ रहा है। तो इसलिए कह रहा है कि इस इस तरह से वो ग्रेड दे दिया जाता है, तो उसे डिफाइन करना है कि इस ग्रेड में ये बच्चा है, इस ग्रेड में ये बच्चा है, उसका मूल्यांकन हो जाता है। उसके बाद हमें जो हम रेटिंग स्केल यूज कर रहे हैं तो कौन कौन से पॉइंट हमें याद रखना चाहिए, दिमाग में रखना चाहिए, जिससे हमें जो हम जो मूल्यांकन करें, जो इवोल्यूशन कर रहे हैं, उसमें हमें त्रुटियां कम हो, त्रुटियां ना हो, जिससे त्रुटियों से हम बच सकें, जो उसमें फैक्टर है, जो इफेक्टिव फैक्टर है उसको हम दूर कर सकें। तो उसमें कह रहा है कि पहला जो है दिमाग में रखने वाली बात है जो हमें याद रखनी चाहिए, वो कह रहा है कि clear the definition of criteria. जो भी हम इवोल्यूशन का क्राइटेरिया बनाया है, जिस क्राइटेरिया पर हमने इवैल्यूएट किया कि हम हम मान लो रेटिंग स्केल से कर रहे हैं, तो हमने जो पॉइंट बनाया है कि one two three four five, उसमें हमने जो ए, ए, दिया है कि वो पुअर है कि वो गुड है कि वो सॉरी एवरेज है कि गुड है, एवरेज है कि गुड है कि एक्सीलेंट है, किस पॉइंट पे हमने उसको, किस पॉइंट पे हमको नापना है उसको हमें वो देखना होगा। तो इस तरह से हम क्या करेंगे उसको एक, इसलिए करेंगे पहले हम क्या करेंगे, जो clear the definition of criteria, जो क्राइटेरिया है उसको हम डिफाइन करेंगे, कौन से क्राइटेरिया पे हो, उसके क्राइटेरिया को हम डिफाइन करेंगे, उसको बताएंगे, क्लियरली बताएं, डिफाइन करेंगे, जिससे समझ में आए कि नहीं कौन से किस क्राइटेरिया पे इवेल्युएट करना है। ट्रेनिंग फॉर द इवेल्युएटर, जो भी इवेल्युएटर है, जो भी एग्जामिन करेगा, जो भी इवेल्युएट करेगा, उसको हमको ट्रेनिंग देना पड़ेगा, हमको बताना पड़ेगा कि नहीं, और प्रैक्टिस करानी पड़ेगी कि हमको जो बच्चा, बच्चे का हम इवोल्यूशन कर रहे हो किस तरह से करना है, हमको क्या प्रोसेस है उसका, उसको इसलिए उसको क्या करनी है, ट्रेनिंग देनी पड़ेगी। कंसिस्टेंसी इन एप्लीकेशन, जो भी एप्लीकेशन है, जो भी फॉर्मेट है वो उसमें कंसिस्टेंसी होनी चाहिए ना कि फॉर्मेट अभी किया दूसरे टेस्ट में हमने बदल दिया, फॉर्मेट सेम होना चाहिए, जिससे हमें क्या होगा, रिजल्ट सेम आएगा, जिससे रिजल्ट पर ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा। एडवांस अब बायस, जो भी बायसनेस है, एडवाइस जो बायसनेस उसको दूर करना है अप्रोप्रिएट स्केल सिलेक्शन जो भी स्केल हम सेलेक्ट कर रहे हैं फाइव स्केल कर रहे हैं थ्री स्केल जो भी रेटिंग स्केल हम सेलेक्ट कर रहे हैं उसको करना है डिस्क्राइब the नेक्चर जो भी है उसको हमें डिफाइन कर regulate review and update confidence उसमें। तो इन सब जो पायलट स्टडी होगी तो इन सब बिंदुओं को हमें एक एक करके दिमाग में रखना होगा, जिससे हमें जो जो भी रिजल्ट आएगा, जो भी हम जैसे जो भी स्केल बनाए तो रेटिंग स्केल बनाए तो उस चीज़ को आधार पर जब हम डिफाइन करेंगे, बताएंगे, जब पायलट स्टडी लेंगे तो उसमें जो हमें फीडबैक मिलेगा, वहाँ फीडबैक के हिसाब से हमें क्या करेंगे, यहाँ पे जब हमें वो फीडबैक मिलेगा तो फीडबैक के हिसाब से हम वहाँ पे फिर से जो भी सुधार होगा उसमें जो भी सुधार होगा इस फीडबैक इस फीडबैक के हिसाब से हम क्या करेंगे वहाँ पे उसमें इम्प्रूवमेंट करेंगे, जो भी हमने रेटिंग स्केल बनाया उसके बाद हम उसका क्या करेंगे, इम्प्लीमेंट करेंगे, जिससे हमारा जो रिजल्ट आएगा वो स्टैंडर्डाइज होगा टूल और रिजल्ट जो आएगा वो वो वैलिड होगा, कंटिन्यूस कंसिस्टेंसी उसमें बनी रहेगी उसमें, इसलिए इस तरह करेंगे। उसके बाद हम करें स्ट्रक्चर, जो भी रेटिंग स्केल उसका स्ट्रक्चर क्या है, तो उसमें अगर हम देखें तो डिफाइन the criteria define करिए, उसमें फीचर उसका कौन कौन सा क्या पॉइंट है उसमें, आइडेंटिफाई the specific trait, जो भी स्पेसिफिक ट्रेट है, जो भी करैक्टरिस्टिक है, उसके एटीट्यूड है, जो भी उसका बिहेवियर है, उस किस एटीट्यूड पर उसके क्या ट्रेट पे हम उसको नापना चाहते हैं वो डिफाइन करना होगा। Scale point, decide the scale point, scale point का डिसाइड करना होगा। फिर इंस्ट्रक्शन फॉर the evaluator, जो भी इवैल्यूएटर उसको इंस्ट्रक्शन देना होगा। इवैल्यूएशन इवैल्यूएशन शीट जो है वो तैयार करनी होगी, जो भी इंडिविजुअल है एक्सेस है एंड the separate sheet, अलग अलग हर स्टूडेंट के लिए इंडिविजुअल के सीट करनी होगी। उसका इवैल्यूएशन मार्क्स भी again item of the apply of the individual, जो भी इंडिविजुअल हम जो भी हम सीट बनाए उसमें जो भी हम एक्सीलेंट है, वेरी गुड है, जो भी हम उसमें नए वो सिंबल वन टू थ्री या हम भी दे दिए, तो अपने उसको हम किस क्राइटेरिया में नाप रहे हैं उसमें कैलकुलेट the score, जो भी स्कोर है उसको हम नापेंगे, उसमें assign the marks each scale of the descriptive descriptive multiple the marks of the place mark marks in the point, जो भी मार्क हमने दिया जो भी किया उसको हम किस हिसाब से इवेलुएट करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, उसको हम देखना पड़ेगा। तो उसमें क्या रहा है, जैसे जो भी हम class participation, group group work, homework sub submission, attentive in the class, attentiveness in the class, creativity in the assignment, तो जो भी चीज़ें हम हैं ये हमने क्या क्या है ये वेरिएबल हमने डिसाइड कर लिया कि ये हमारे वेरिएबल होंगे जो जिससे हमें क्या करना है, मेजर करना है। उसमें ये स्टूडेंट का क्लास में पार्टिसिपेशन कैसा है वो हमें देखना है, ग्रुप वर्क उसमें कैसा कर रहा है, तो उसमें हमें जो भी बच्चा होगा वहाँ पे हमें एक्सीलेंट उसके लिए दो मार्क किया है, मीडियम है तो एक मार्क, पुअर है तो जीरो मार्क, वहाँ पे हम मार्किंग करेंगे। तो अगर एक्सीलेंट पे हम यहाँ पे अगर हम उसको क्या किए भी लिख दिए, हमने अगर यहाँ पे क्या किया, जो भी मार्क है उसको हमने यहाँ पे क्या किया, लिख दिया। तो उसमें क्या हुआ कि वो जब हम उसका इवेलुएट करेंगे, जो मार्किंग करेंगे, जब हम उसको मार्किंग करें तो हम काउंट कर लेंगे किसमें भी भी लिखा है, किसमें ई लिखा है, तो इक्वल टू हम करेंगे भी बराबर, यहाँ पे हम हमको इंस्ट्रक्शन में देखना पड़ेगा कि भी बराबर टू है, ए बराबर अगर लिखे हैं तो वन है और सी बराबर जीरो है, तो देखना पड़ेगा। तो इस हिसाब से हमें मार्किंग देनी पड़ेगी। हम यहाँ पे भी लिख दिए, जो भी यहाँ पे स्टूडेंट है जो उसकी एक्टिविटी हुई उसमें भी लिख दिया, यहाँ पे ए लिख दिया, यहाँ पे सी लिख दिया, तो जो भी जैसा स्टूडेंट आया तो उस स्टूडेंट के पर्टिकुलर उसका परफॉर्मेंस हमें दिखेगा। तो उसमें हम मार्किंग जब करेंगे तो उसमें काउंट कर लेंगे, दो मार्क है, एक मार्क है या जीरो मार्क है, किस लेवल पे जा रहा है वो स्टूडेंट। तो इस हिसाब से हम उसका मार्किंग करेंगे, टेबल बनाएंगे, शीट बनाएंगे। तो उसमें देखें असेसमेंट शीट जो हमने बनाया, जो अभी बताया हमने, तो वही एक्सीलेंट मार्क वही वाला चीज़, class participation, group work, home homework submission, attentive, तो वही चीज़ें हैं कि हम कैसे मार्क करेंगे। जैसे एग्जांपल यहाँ पे दिया गया कि तो कैसे हम उसका मार्क मार्किंग करते जाते हैं, किस क्राइटेरिया पे हम उसका मार्क करेंगे। हो सकता है दो नंबर देना तो एक्सीलेंट, अगर वो इसका यहाँ पे वो एक्सीलेंट है स्टूडेंट तो यहाँ पे हम उसका करेंगे, जहाँ पे वो एक्सीलेंट आएगा उस पर हम भी मार्क देंगे, जिस पार्टिसिपेशन जिसमें वो क्राइटेरिया में एक्सीलेंट आ रहा है। तो उसके institution evaluate the each student separate on the distinct assessment sheet, जो भी असेसमेंट शीट है उसका हम क्या करें, tick the V box that the best represent represent that the student performance in each criteria. जो भी क्राइटेरिया है उसमें जो अगर बेस्ट परफॉर्मेंस है उसमें तो हम उसके भी मार्क प्रोवाइड कर रहे हैं। उसका होमवर्क में सबमिशन में बेस्ट हो, वो क्लासरूम में बेस्ट हो, वो तो स्टूडेंट किस चीज़ में बेस्ट है उस चीज़ का पता है। तो उससे क्या हुआ, हो सकता है क्लास पार्टिसिपेशन वो बेस्ट ना हो तो वहाँ भी नहीं दिया गया है, ग्रुप वर्क में वो बेस्ट ना हो नहीं दिया गया है, होमवर्क सबमिशन में वो बेस्ट है यहाँ भी दिया गया है। तो इस तरह से उसका इवोल्यूशन कर जाएगा। किस, इससे क्या पता चलेगा कि जो भी स्टूडेंट है उसका कहाँ पे किस एरिया में उसकी कमी है, किस एरिया में वो परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहा है, तो उस एरिया को हम उस प्रॉब्लम को ढूंढ के उसमें हम उसको निदान दे सकते हैं, उसका हम मूल्यांकन कर सकते हैं। इस तरह से हम रेटिंग स्केल के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, बच्चों का परफॉर्मेंस देख सकते हैं। बच्चों का हम जो भी चार रेटिंग स्केल बताया गया उस रेटिंग स्केल से हम उनका मूल्यांकन करेंगे, उनका फीडबैक देंगे, जो भी एजुकेशनल ग्रोथ है उनका, जो ओवरऑल ग्रोथ है वो उसको हम मूल्यांकन कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो इस तरह लास्ट में हम देखेंगे एवोल्यूशन पार्ट में अगर हम देखें तो हम डिफाइन कर सकते हैं what is the rating scale, explain the characteristic of rating scale, explain the type of rating scale. इसके साथ नमस्कार।
स्वाध्यायः परमं तपः।